नमस्कार दोस्तों, UPPSC Daily News में आप सभी लोग का स्वागत है। दोस्तों, आप में से बहुत से लोग अब भी नहीं समझ रहे हैं, जो भी चीज़ें प्रमाणिक रूप से लोगों के पास पहुंची है वो सारी चीज़ों में हमारी तरफ से आपके लिए विशेष योगदान रहा है। ये चीज़ मैं खुल के बोल रहा हूँ, अभी तक बोल रहा था सारे लोगों का, लेकिन विशेष योगदान रहा है। खुल के सामने ना आने का सिर्फ पहले समय में कारण ये था, चीज़ें पहुंचाई जा रही थी, लेकिन कारण ये था कि यदि चीज़ें कुछ गड़बड़ हो रही, चुनाव हो रहा है, तो सारे कोई मानने वाला है कि नहीं है, क्योंकि आयोग ने तुरंत अपना नोटिफिकेशन दे दिया था, प्रेस विज्ञप्ति दे दी थी कि भाई हम सब परीक्षा अच्छे सफल हुआ, सारी चीज़ें। डर किसी किसी प्रकार का डर अगर हो, होता है आदमी के दिमाग में, तो आपको न्यूज़ हम वहाँ से ले आके नहीं देते हैं बहुत दिन पहले, महीना भर पहले, इससे पहले, वो नहीं होता है लीक का मैटर। ये मैटर अलग चीज़ है। इसको मैं अगर एग्जांपल दे के आपको समझाऊंगा तो कुछ ज़्यादा बड़ा एग्जांपल हो जाएगा, इसलिए मैं एग्जांपल में न जाते हुए सिर्फ मेरी भावनाओं को और सारी चीज़ों को समझें। अब कुछ फैक्ट पे हम बात कर लेते हैं दोस्तों। देखिए, अब ये जो आयोग की तरफ से ये सारी चीज़ें हुई हैं, अब जैसे सारे सबूत जगहों से प्राप्त होता गया, सब कुछ जानकारियाँ मिलती गई, तभी तो जा कर के ये सारी चीज़ें हो रही हैं, स्वीकारे लोग ना। तो एक प्रकार से लोग कह रहे हैं एसटीएफ की जांच मैंने लेखपाल, लेखपाल में देखी आपने, एसआई में देखी, अलग चीज़ है, लेकिन आयोग में एक बार आयोग ने ये चीज़ एक्सेप्ट कर लिया कि लोग ये बोल रहे हैं तो इसकी एक एसटीएफ जांच होगी, तो आप विश्वास करिए आयोग से जुड़े जैसे हम जैसे लोग हैं, ये छोड़ेंगे इन सब चीज़ों को। अगर एक बार स्वीकार लिया तो उसके बाद तो इसमें हर एक चीज़ पहलू मिलती ही जाएगी। पेपर लीक हुआ है तो हर एक चीज़ पहलू उनको मिलती चली जाएगी। आपको क्या लग रहा है इसे छोड़ दिया जाएगा, इसको आपके पक्ष में कोई काम नहीं किया जाएगा? मेरा सबसे रिक्वेस्ट है कि सत्रह मार्च को प्रारंभिक परीक्षा पीसीएस है, आप सभी लोग मन से लगिए। बाकी अब सब लोगों को मिल गया है आपके पक्ष में काम करने के लिए। आयोग का ये जो नोटिफिकेशन आया है, प्रेस नोट आया है एसटीएफ की जांच करने के लिए, इससे ही बहुत लोगों को चीज़ें मिल गई हैं लगे रहने के लिए। अब आप लोग अपना पढ़ाई करिए, सारी चीज़ें, अब हम लोग का काम, सारे लोग का काम है, ये सब देखेंगे चीज़ों को। अब इसमें पहलू हम आपको बताना चाहेंगे। अब आयोग ने ये कर दिया, इससे क्या हुआ, हम लोगों के पॉइंट मिल गया और आपके सपोर्ट में हर जगह से हैं हम, किसी भी प्रकार से नहीं ऐसा कि नहीं है। लोग जो इकट्ठा हो रहे हैं, एक मिल रहे हैं लोग, ये सब सारे आ, कामों में हम लोग का योगदान और सहयोग आपके लिए हमेशा रहा है, किसी प्रकार से पीछे हटने का कोई काम नहीं किया गया है।
और दोस्तों आपको बता दें, आयोग ने ये चीज़ स्वीकारा, आयोग के कान में गया, स्वीकारा, उसने जांच के आदेश दिए, तो इससे बड़ी बात और क्या हो सकती है। आप सोचिए जरा सा। अभी तक ये था कि कोई स्वीकारेगा कि नहीं, ये डाउट था, आप स्वीकार लिए। अब तो बहुत सी चीज़ें आती चली जाएंगी ना, सारी चीज़ें। अब जैसे अब आयोग से देखिए, आयोग के जुड़े लोग भी हमारा चैनल देखते हैं, आपको हम बता दें और आपसे हम बताना चाहेंगे कि मैं वहाँ पे ये अपना संदेश भी पहुँचाना चाहूँगा माननीय लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष जी से कि वह अब अभ्यर्थियों से मिलें और अभ्यर्थी उन्हें वह जानकारी देंगे जो कोई नहीं प्राप्त करा सकता है, ना ये यूपीएसटीएफ को भी प्राप्त नहीं हो सकता, अभ्यर्थी जो जानकारी उन्हें देंगे। तो मैं चाहता हूं, मेरी रिक्वेस्ट है और ये पूरा प्रयास है कि आयोग के अध्यक्ष जो है छात्रों से मुलाकात करें और वो उनको जो सबूत और सारी चीज़ें प्राप्त करवाएंगे वो इस केस को मदद करने में और साथ ही में पूरा एकदम पारदर्शी रूप से सब कुछ क्लियर करने में काफ़ी हेल्पफुल होगी। और उन्हें आयोग के अध्यक्ष को भाई छात्रों का उचित सहयोग करना भाई साहब उनकी नैतिक जिम्मेदारी भी होनी चाहिए। और जिस प्रकार उन्होंने ये जांच का आदेश दिया है, बड़े दिल के साथ में चीज़ें सुनी है, मानी है, और उनके बड़े बड़प्पन दिल का मैं हमेशा से तारीफ़ करता रहा हूँ और मैं उम्मीद करूँगा कि वो सारी चीज़ें जैसे जैसे मैं कह रहा हूँ यही पहलू उनके सामने होती रहेंगी। और दोस्तों सुनने में आ रहा है कि कहीं कोई अधिकारियों ने ये स्वीकारा भी है कि ये पेपर सारी चीज़ें कहीं से पेपर खुल गया था गलती से, क्या कैसे, इसके विषय में एक पुष्टि नहीं है, लेकिन ये चीज़ें जानकारी मिली हैं। तो ये सब जानकारी। और दोस्तों आपको बता दें, कल आयोग जो है, कल के डेट में आयोग जो है आंसर की रिलीज करने वाला था समीक्षा अधिकारी 2023 का, लेकिन उसने आंसर की रिलीज नहीं किया। अगर आंसर की भी दे देता तब तो सब कुछ खराब हो जाता ना। लेकिन आयोग के अध्यक्ष का दिल इतना बड़ा है कि छात्रों के विषय में चीज़ें सुनते ही उन्होंने एसटीएफ का जांच आदेश दिया। अब आप लोगों में से बहुत से लोग हैं जिनको डर लग रहा है कि एसटीएफ तो लेखपाल में भी लगी थी ये चीज़ें, लेकिन ऐसा इसमें नहीं होने वाला है। 2016 के प्रकरण में देखिए, एक आदमी लगे थे और आपका पूरा पेपर जो है फिर से हो गया था। तो ये छोटी मोटी चीज़ नहीं है, बहुत बड़ा साख है, दाग है। 11 लाख लोग बैठे थे। आयोग कभी नहीं चाहेगा मेरे ऊपर ये दाग लगे लग, लगा रहे और मैं इसको क्लोज कर दूं और कोई सुनवाई ना हो, कोई जांच ना हो, ऐसा कभी नहीं करेगा आयोग, क्योंकि आयोग के अध्यक्ष जी नहीं चाहेंगे हमारे ऊपर कभी भी अब किसी प्रकार का एलिगेशन लें, क्योंकि अभी तक उन्होंने इतना बढ़िया काम किया है और आने वाले समय के लिए उन्होंने इतनी बढ़िया बढ़िया रणनीति रखी है आप सभी लोगों के लिए, तो आगे आने वाले समय में अपने ऊपर दाग क्यों लेंगे। तो पूरी मदद करेंगे, छात्रों का सहयोग भी करेंगे। और छात्रों से अनुरोध है कि अपने भाई जो एग्ज़ाम है उसके लिए आप लगे रहें, पढ़ते रहें, किसी प्रकार का टेंशन चिंता मत लीजिए कि ये नहीं होगा वो नहीं होगा। आप लगे रहें, जहां आपकी ज़रूरत होगी वहां आपको पहुंचना, चीज़ें आपको समझानी बतानी क्या है कैसे।
बाकी आपके सपोर्ट और सहयोग में हम हैं, हमारी तरफ से जो चीज़ें आप बताइए, कमेंट करिए, हम हर एक जगह पे आपको बोलने बताने के लिए तैयार हैं सारी जानकारी। और उम्मीद करेंगे आयोग के, के माध्यम से आप सभी लोग की जो भी समस्या है उसका समाधान जल्द होगा। दोस्तों आपको करना क्या है, आप अपने एक दूसरे के साथ में एकजुट रहें, चीज़ों में छात्रों के साथ रहें। आयोग आपकी सारी चीज़ों में स्वयं ही मदद कर रहा है, सारी चीज़ों को कर रहा है, आप लगे रहें। किसी जो आपके एकदम बिल्कुल मदद नहीं कर रहे हैं चीज़ें, उनको आप आ, मत देखिए, लेकिन जो आपके साथ में है, बहुत समय से साथ में है, निन्यानवे निन्यानवे काम में आपके साथ में रहे हैं, एक आध काम में अगर कोई नहीं रह पा रहा तो उनको भी आप गलत मत कहिए। चीज़ों को समझिए, जानिए, समझिए कैसे क्या है। बाकी उम्मीद करते हैं आप सभी लोग सब समझदार हैं और विश्वास करिए एक एक चीज़ मेरा बोला हुआ हर एक चीज़ सही हुआ है। पीसीएस 2024 के लिए सीटों की संख्या को लेकर के मैंने बताया बहुत, फिर उसके बाद जब 200 आ गया नोटिफिकेशन, लोग ट्रोल करने लगे। अभी आपके सामने ही 800 आएगा तब आप देखिएगा। सारी चीज़ों में, हर एक चीज़ों में मैंने अब जिस दिन ये पेपर लीक का मामला हुआ था, एग्जाम जिस दिन हुआ था, उसी दिन टेलीग्राम चैनल पर डाल दिया था कि सारी चीज़ें अच्छी होंगी, अभी चुप रहना आ, सही है। और कमेंट बॉक्स में कई लोगों ने कमेंट किया, उनको कमेंट करके मैंने पर्सनली रिप्लाई दिया कि सारी चीज़ें सही हो जाएंगी, बस धैर्य बना के रखिए, समय सबका जवाब देगा। ज़रूरी नहीं हमेशा बोला जाए, स्वयं समझदार हैं आप सभी लोग जान रहे हैं। तो जो भी चैनल पर नया है सब्सक्राइब कर लें, आयोग की तरफ से हर एक अपडेट आप सभी लोगों के पास पहुंचाई जाती रहेगी। बहुत बहुत धन्यवाद।